हेलो दोस्तों, welcome to our channel. इस चैनल में आप सभी का स्वागत करते हैं। ये reasoning का वीडियो नंबर टेन है। देखिए क्वेश्चन नंबर वन कैसे। दोस्तों क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा वो हमें निकालना है। कैसे निकालते हैं देखिए, फाइव के साथ ट्वेंटी वन का जो रिलेशन होगा सेवन के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। अगर फाइव से हम वन माइनस करते हैं दोस्तों कितना होगा फोर। फोर से अगर हम इसी फाइव को इंटू करते हैं, इंटू करने में हो, होता है कितना ट्वेंटी। ट्वेंटी के साथ अगर हम वन प्लस करते तो कितना होगा ट्वेंटी वन, जो हमारा ये वाला निकल गया, निकल गया ना दोस्तों। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे। सेवन से वन माइनस करेंगे, वन माइनस करने में होता है सिक्स, सिक्स से इसी सेवन को इंटू करेंगे, इंटू करने में होता है फोर्टी टू। फोर्टी टू से वन प्लस करेंगे, वन प्लस करने में कितना होगा फोर्टी थ्री, जो हमारा ऑप्शन सी राइट है। अब क्वेश्चन नंबर टू में जाएंगे। देखिए question number two, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा वो हमें निकालना है। थ्री के साथ फोर्टीन का जो रिलेशन होगा फाइव के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। अगर थ्री के साथ हम थ्री इंटू करते हैं दोस्तों कितना होगा नाइन, नाइन से अगर हम फाइव प्लस करते हैं कितना होता है दोस्तों फिफ्टी फोर्टीन। सेम ऐसे ही फाइव के साथ हम थ्री इंटू करेंगे, थ्री इंटू करने में होता है फिफ्टीन, फिफ्टीन से फाइव प्लस करेंगे, फाइव प्लस करने में कितना होगा दोस्तों ट्वेंटी, जो हमारा ऑप्शन कौन सा है ऑप्शन डी। क्वेश्चन मार्क के जगह पर कौन सा नंबर होगा वो निकालना है चार ऑप्शन से। चलिए देखते हैं। एट के साथ सिक्सटी फोर सिक्सटी एट का जो रिलेशन होगा सिक्स के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम। अगर एट का स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होता है सिक्सटी फोर। अगर एट को हम टू से डिवाइड करते हैं, टू से डिवाइड करने में कितना होगा फोर, फोर को अगर सिक्सटी फोर से प्लस करें तो कितना होगा सिक्सटी एट, जो हमारा ये वाला निकल गया। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे। सिक्स का स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करने में होता है थर्टी सिक्स, सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे, डिवाइड करने में होता है थ्री, थर्टी सिक्स के साथ हम थ्री प्लस करेंगे तो कितना होगा थर्टी नाइन, जो हमारा ऑप्शन कौन सा है ऑप्शन बी राइट है। क्वेश्चन मार्क के जगह पर कौन सा नंबर होगा वो हमें निकालना है चार ऑप्शन से। ट्वेल्व के साथ थर्टी सिक्स का जो रिलेशन होगा फोर्टीन के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। अगर ट्वेल्व का दोनों डिजिट को हम आपस में प्लस करें, प्लस करने में थ्री होता है, थ्री के साथ अगर हम इसी ट्वेल्व को इंटू करें, इंटू करने में कितना होगा थर्टी सिक्स निकल गया दोस्तों। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे। फोर्टीन के दोनों डिजिट को आपस में प्लस करेंगे, प्लस करने में फाइव होता है, फाइव के साथ इसी फोर्टीन को इंटू करेंगे, इंटू करने में कितना होता है सेवेंटी, जो हमारा ऑप्शन बी राइट है।
क्वेश्चन मार्क के जगह पर कौन सा नंबर होगा वो हमें निकालना है चार ऑप्शन से। चलिए देखते हैं, 16 के साथ 8 का जो रिलेशन होगा, 36 के साथ 12 का जो रिलेशन होगा, 64 के साथ वो सेम रिलेशन होगा। 16 दोस्तों किसका स्क्वायर लिख सकते हैं, 4 का स्क्वायर लिख सकते हैं। 4 के दोनों डिजिट को अगर आपस में इंटू कर देते हैं, इंटू कर देने में कितना होगा 8, जो हमारा ये वाला निकल गया, निकल गया ना। 36 किसका स्क्वायर होता है, 36 होता है 6 का स्क्वायर। इस दोनों को अगर आपस में इंटू करते हैं, इंटू करने में कितना होगा दोस्तों 12, जो हमारा ये वाला निकल गया। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे। 64 किसका स्क्वायर होता है, 64 8 का स्क्वायर होता है। इस दोनों को अगर आपस में इंटू कर देते हैं, इंटू कर देने में कितना होगा 16, जो हमारा ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन सी राइट है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा वो हमें निकालना है। देखिए बीच में है 36, चारों तरफ कुछ नंबर दिया है, बीच में है 46, चारों तरफ कुछ नंबर दिया है। कौन सा लॉजिक अप्लाई होता है देखिए, अगर इस दोनों को इंटू करते हैं, इंटू करने में कितना होगा 48, 48 से इस दोनों को इंटू करने में कितना होगा दोस्तों, इस दोनों को इंटू करने में 12 होगा। अगर माइनस करते हैं 36 होता है। सेम ऐसे इस दोनों को इंटू करेंगे, इंटू करने में होता है 56, 56 से अगर इस दोनों को इंटू करने में कितना होगा 10, इस दोनों को माइनस कीजिए, माइनस करने में कितना होगा 46। सेम ऐसे ही इस दोनों को इंटू कीजिए, इंटू करने में होता है 70, 70 इस दोनों को इंटू कीजिए, इंटू करने में होता है 24, 24 70 से 24 माइनस करेंगे तो 46 होता है। ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन ए राइट है। क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा वो हमें निकालना है। देखिए कैसे निकालते हैं। अगर 830 को 834 को हम प्लस करते हैं, 834 को तीनों डिजिट को हम प्लस करेंगे, प्लस करने में कितना होगा दोस्तों, प्लस करने में होता है 15 होता है। 15 को अगर हम स्क्वायर करें तो कितना होगा 225, जो हमारा ये वाला निकल गया। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे। 123 को 123 तीनों डिजिट को अगर आपस में प्लस करते हैं, प्लस करने में कितना होगा दोस्तों 6, अगर 6 का स्क्वायर करते हैं 36, जो हमारा ऑप्शन कौन सा है, option B right, D right है। देखिए क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा, कैसे करते हैं। अगर इस दोनों को प्लस कर देते हैं, प्लस कर देने में कितना होगा 10, 10 से 1 माइनस करने में कितना होगा 9, 9 का अगर हम स्क्वायर करते हैं कितना होगा 81। सेम ऐसे ही 36 के दोनों डिजिट को अगर हम आपस में प्लस कर देते हैं, प्लस कर देने में होगा 9, 9 से अगर हम 1 माइनस करते हैं तो कितना होगा 8, अगर 8 का स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होगा 64, जो हमारा ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन ए राइट है।
क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा, चलिए देखते हैं कौन सा लॉजिक अप्लाई होता है। दोस्तों अगर इस तीनों डिजिट को हम आपस में प्लस कर देते, प्लस करने में कितना होगा, प्लस करने में 15, 15 को अगर हम 3 से डिवाइड करते हैं दोस्तों कितना होगा 5, 5 निकल गया ना दोस्तों। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे, 7 प्लस 6 प्लस 8, तीनों डिजिट को अगर हम आपस में प्लस कर देते हैं 21 होता है। 21 को हम 3 से डिवाइड करेंगे क्योंकि यहाँ पर भी 3 से डिवाइड किए थे, डिवाइड करने में कितना होगा 7, जो हमारा ऑप्शन ए राइट है।